टॉपिक आप लोगों को दिख रहा है, सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक आज जो होने वाला है वो डायग्रामेटिक एंड ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस। हम अपने डाटा को क्या किया, कलेक्ट कर दिया, ऑर्गेनाइज कर दिया। अब उसको क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे in the front of people. और इसकी सुंदर तरीके से रिप्रेजेंट करने के लिए या तो आप डायग्राम का यूज़ करेंगे या तो आप ग्राफ का यूज़ करेंगे। तो दोनों का यूज़ करके हम बताएंगे कि आप किस तरीके से जो हमारे डाटा, जो ऑर्गेनाइज किए हुए डाटा है, उनको रिप्रेजेंट करना है in the front of people ना। इतनी अट्रैक्टिव तरीके से आपको रिप्रेजेंट करना है। और उसका दो ही मेथड है भाई, या तो डायग्राम के थ्रू करोगे या तो ग्राफिकल के थ्रू करोगे। इसके इंट्रोडक्शंस की बात करें तो इट इज़ वेरी कन्विंसिंग, बहुत आसान होता है कि आप किसी भी यूज बड़े सा डाटा को एक टेबल ग्राफ के फॉर्म में या तो इसके पिक्चर के फॉर्म में आप किसी को क्या करते हो, प्रेजेंट करते हो ना, डायग्राम्स या ग्राफ के फॉर्म्स में। Just one diagram is enough to represent a given data, more effective than thousand words ना। आप हजारों वर्ड्स में उसको एक्सप्लेन करो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। एक आप उसके पिक्चर्स दिखा दो, आपको क्या होगा, पता चल जाता है ना। तो आइए बात करेंगे, हम लोग कुछ देखेंगे डायग्राम्स के बारे में। डायग्राम्स क्या होते हैं आप लोग तो ऑलरेडी जानते हो भैया, डायग्राम्स होते क्या हैं। हाँ, डायग्राम्स का मतलब होता है कि हम लोग क्या करते हैं कि अपने स्टेटिकल डाटा को highlight their basic facts and relationship क्या करते हैं हम लोग डायग्राम्स के through. If we draw diagrams on the basis of the data collected, they will easy to understood and the appreciated by the all. It is readily intelligible and save a considerable amount and time and energy. आप किसी भी डेटा को ग्राफ के फॉर्म में देखते हो या डायग्राम के फॉर्म में देखते हो तो आप बहुत आसानी से उसको क्या कर सकते हो, अंडरस्टैंड कर लेते हो ना। आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप कभी क्रिकेट देखते हो, क्रिकेट में आप कोई भी डायग्राम देख लो तो पता चल जाता है कि 50% पीछे मारा है, आगे मारा है, स्ट्रेट मारा है, लेग में मारा है ना। तो बहुत आसानी से क्या कर सकते हो उसको। Significance and diagrams and graphs के कुछ हमारे फीचर्स हैं। तो फीचर्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ देखिए, सबसे पहले चीज़ की they are attractive and impressive होते हैं। सिंपल है भाई, अट्रैक्टिव और इंप्रेसिव होगा। They make data simple and intelligible ना, एकदम सिंपल डाटा बना देता है। आप यहाँ तक लिख लो तो डाटा को क्या कहता है, सिंपल बना लेता है। दे मेक कंपैरिजन, आप दो डाटा के बीच में किसी डाटा को दो देख लो और कंपेयर करोगे, भाई ये अधिक है कम है ना, आप आसानी से उसको क्या कर सकते हो, जान सकते हो। They save time and labour, time और लेबर कॉस्ट दोनों को क्या करता है, सेव करता है। They have the universal utility, universal utility होती है इनकी, वर्ल्ड वाइड यूटिलिटी होती है, सिर्फ एक जगह नहीं, हर जगह इसको क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। दे गिव मोर इंफॉर्मेशन, आप छोटे से पिक्चर में लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन आपको मिल जाता है ना।
They have a great memorize effective. आप आप किसी वर्ड्स को याद करने में बहुत आपको दिक्कत आती है, बट किसी पिक्चर को याद करना हो then you can easily remember it ना, तो इसको बहुत आसानी से आपको याद करने में आपका क्या करता है, हेल्प करता है। कुछ इसके general rules for the constructing diagrams, कुछ जनरल रूल्स होते हैं जो आपको जानना जरूरी है। और diagram should be neatly drawn and attractive, एकदम क्लियर होना चाहिए, गंदा नहीं होना चाहिए, ताकि आपको इजीली उसके बारे में जानकारी हो सके। The measurement the measurement of geometrical figures use in the diagram should be the accurate and appropriate. इसके जो स्केल्स uh, होते हैं वो क्या होनी चाहिए, आपको एक्यूरेसी देनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए, ठीक है। The size of the diagram should match the size of the paper ना, आपके जो पेपर के साइज से उस डायग्राम का साइज मैच करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आधा डायग्राम आपने बनाया और आधा डायग्राम कहीं और चला गया तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। Every diagram must have the suitable but short heading, बहुत लंबा हेडिंग की जरूरत नहीं होती है, शॉर्ट हेडिंग में आपको उसको क्या करना पड़ता है, आप उसको मेंशन करना पड़ता है। Diagram should be neatly as well as accurately drawn with the help of drawing instruments के थ्रू आपको उसको एकदम साफ सुथरा ड्रॉ करना होता है। Index must be given for the identification, आपने इंडेक्स देना है, आपने पिक्चर ड्रॉ कर दिया तो आपको इंडेक्स साइड में लिखना रहता है उस पिक्चर्स को कलर करके कि इसका मतलब इसको हमने यहाँ पे इस कलर से शो किया है, ये जो कलर है इसको इस कलर से शो किया है, तो आपको इंडेक्स प्रॉपर तरीके से देने पड़ते हैं ताकि पिक्चर्स में हर चीज का एक आइडेंटिफिकेशन उसको आइडेंटिफाई किया जा सके, ठीक है। Footnote must be given at the bottom of the diagram, footnote given रहेगा, देना पड़ेगा ताकि आप बहुत आसानी से उस डायग्राम के बारे में आपको जानकारी हो जाए। Economy in cost and energy should be exercise in the drawing. एकदम से आपको जब भी ड्राइंग ड्रॉ करें तो आप एक कोशिश करिए कि इकोनॉमिकली हो, यानी कि बहुत ज़्यादा इसमें खर्च ना लगा रहे, ठीक है, और टाइम कॉस्ट कम बचे। टाइप्स ऑफ डायग्राम की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे one dimensional, two dimensional, three dimensional और फोटोग्राम एंड द कार्टोग्राम्स, ठीक है। तो यहाँ पे फोर टाइप्स के आपको डायग्राम्स मिल जाएंगे जो कि आपको वन बाय वन हम लोग अभी आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे। आगे के जो स्लाइड्स हैं उन स्लाइड्स में हम लोग क्या करेंगे, इसको पढ़ेंगे, ठीक है। वन डायमेंशन डायग्राम के बारे में बात करें तो इसमें हमारे such diagrams one dimension measurement, that इसका height is use and the width is not considered, ठीक है। लाइन डायग्राम होता है, simple diagram, multiple bar diagram, sub divided bar diagram और परसेंटेज बार डायग्राम। ये जितने भी हैं वो किस में आते हैं भैया, वन डायमेंशनल डायग्राम के अंदर आते हैं, ठीक है। अब एक एक करके हम लोग इसको पढ़े तो हमने बात किया लाइन डायग्राम।
तो line diagram used in case where there are many items to be shown and there is not much of difference in their values. ठीक है, इनके वैल्यूज में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस ना हो, यानी इनके वाइड टर्म्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस ना हो, तो इस आइटम्स को क्या किस पे हम लाइन डायग्राम में शो करते हैं। ठीक है, यानी वाइड ना हो, वाइड इस यहाँ पे कोई फंक्शंस ना हो, तो such diagram is prepared by the drawing of vertical line for each items according to the scale के अकॉर्डिंग इसको क्या करते हैं हम लोग लाइन डायग्राम करते हैं ना, line wise. Their distance between line is kept uniform, uniform equal होता है ना। आप पॉइंट पे यहाँ पे फिर यहाँ पे फिर यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक लाइन ड्रॉ करेंगे अकॉर्डिंग टू स्केल, इसको बोलते हैं हम लोग लाइन डायग्राम। इसके कुछ हमारे फीचर्स गिवन हैं। सिंपल बार डायग्राम की बात करें तो या तो ये हॉरिजॉन्टल हो सकता है या तो वर्टिकल हो सकता है, दोनों हो सकता है। बार डायग्राम हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों हो सकता है। Bar must be uniform wide and interval space between bar must be equal. अब ध्यान दीजिए, इसके वाइड और इंटरवल स्पेस जो होते हैं ना वो इक्वल होनी चाहिए, यानी जो इनके बीच के डिस्टेंस होनी चाहिए वो बराबर के डिस्टेंस पे इनके होनी चाहिए। Constructing a simple bar diagram, the scale is determined on the basis of the height value. ठीक है, उसके हाइट वैल्यू पे क्या करते हैं, उसके स्केल को डिटरमाइन करते हैं। ठीक है, bar diagram are use in the business and economics में इसको क्या करते हैं हम लोग नॉर्मली यूज करते हैं। अब हम लोग बात करें अगर सिंपल बार डायग्राम को, तो इस तरीके से हम लोग शो करते हैं सिंपल बार डायग्राम। यहाँ पे आपको मिल जाएगा ईयर है 1991, 2, 3, 4, और यहाँ पे देखिए आप जब भी इस तरह के क्वेश्चंस रहेगा तो आप ईयर्स को नीचे शो करेंगे और उसके बाद यहाँ पे स्केल ले लेंगे, हाईएस्ट 50 है तो इसमें 60 तक ले लेंगे और आप इसको ऐसे बनाएंगे। और इनके बीच में एक इक्वल डिस्टेंस होना चाहिए, सट के नहीं बनता है, क्या होता है इनके बीच में एक डिस्टेंस होना चाहिए। तो आप बनाएंगे, फिर एक लाइन छोड़ के जो बीच में गैप होता है उसको छोड़ के फिर दूसरा बनाएंगे, फिर गैप छोड़ के तीसरा चौथा, इस तरह करके क्या करेंगे आप इसको बनाएंगे। ठीक है, मल्टीपल बार डायग्राम, मल्टीपल नाम ही है, मल्टीपल मतलब ही है एक साथ, ठीक है, टू और मोर सेट को एक साथ बनाते हैं, स्टेटिकल डाटा को, टू और मोर स्टेटिकल डाटा को हम लोग एक साथ प्रिपेयर करते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग मल्टीपल बार डायग्राम। ठीक है, bar are constructed by the side represent the set of the values comparison. ठीक है, इसके कुछ फीचर्स हैं यहाँ पे आप लिख सकते हैं। आइए हम लोग देखते हैं इसके। आप देखिए मल्टीपल, यानी कि आपको ध्यान देना होगा 1998 जो ईयर गिवन है इसमें आपको एक मिल जाएगा 195, ठीक है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो आप 1998 डाल देंगे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप एक में शो करेंगे और जस्ट इसके सटे हुए ही प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, फिर उसके बाद एक स्पेस देंगे, फिर उसी को दोनों को शो करेंगे, फिर स्पेस, फिर इस तरह करके आप शो करते हैं, इसको बोलते हैं मल्टीपल बार डायग्राम। अब बोलते हैं हम लोग सब डिवाइडेड बार डायग्राम।
सब डिवाइडेड का मतलब होता है भैया एक ही बार डायग्राम में डिवाइडेड होता है ना, sub divided into various part of proportions, proportions के बेसिस पे डिवाइड होता है। Value given in the data and the whole bar represented the totals, ठीक है। जैसे कि इसमें हमने दिखाया है सिंपल सब डिवाइडेड, सब डिवाइडेड यहाँ पे आपको मिल जाएगा सब डिवाइडेड बार डायग्राम। जैसे कि यहाँ पे आपको देखिए ये परसेंटेज है सब डिवाइडेड बार डायग्राम यहाँ पे, ठीक है। सब डिवाइडेड को हम लोग इस तरह से देखिए फैमिली ए फैमिली बी को शो किया है, ठीक है। अब फैमिली ए को हमने शो किया, फैमिली ए को शो किया तो इसमें ध्यान दीजिए कि फूड हमने सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक फूड किया, उसके बाद हमने क्या किया यहाँ से ट्वेंटी ऊपर लिया, ये हो गया हमारा क्लोजिंग, इसके ऊपर टोटल लिया एजुकेशन, इसके ऊपर टोटल हाउस रेंट, इसके ऊपर टोटल मिसलेनियस, ठीक है। अब इसको हमने क्या किया कि इंडेक्स में शो किया, किसमें, इंडेक्स में शो किया है। और इंडेक्स में जब भी आप शो करोगे तो आप क्या करोगे कि यहाँ साइड में इंडेक्स बनाओगे और इंडेक्स में आपको क्या करना होगा, ए इस तरह से कॉलम बनाने होंगे। और जैसे मान लीजिए इसको ऐसे आपने सेव किया ना, ए वाला इस तरह कलर, तो कलर करोगे और बताओगे भैया ये वाला जो है वो किसके लिए भाई, फूड के लिए, ठीक है। और फिर जैसे जैसे कलर है, ब्लैंक है, ब्लैंक वाला किसके लिए भाई, क्लोजिंग के लिए। तो इस तरह से आप क्या करोगे अलग अलग, तो एक ही में ध्यान दीजिएगा जब भी सब डिवाइडेड बनता है तो आपको पूरी फैमिली का एक ही बार बनेगा, लेकिन उसमें क्या होगा, आप यहाँ से पचहत्तर बनाएंगे, फिर पचहत्तर से ट्वेंटी और ऐड करेंगे, फिर यहाँ से फिफ्टीन और ऐड करेंगे, यहाँ से फोर्टी ऐड करेंगे, फिर ट्वेंटी फाइव, इस तरह करके आप फैमिली ए का और फैमिली बी का बनाएंगे। इसमें आता है परसेंटेज बार डायग्राम, तो आपको क्या करना होगा, बार बार डायग्राम का परसेंटेज फाइंड करना होगा, जिसको आपको टोटल को हंड्रेड में क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले चीज़ की आप कैसे करेंगे, फैक्ट्री ए फैक्ट्री बी का दिया हुआ है सेलिंग क्वांटिटी, वेजेस, मटेरियल्स और मिसलेनियस। अब इसमें करना क्या, ध्यान दीजिए कि फैक्ट्री ए का इसमें परसेंटेज निकालना है। और परसेंटेज कैसे निकलता है सर, इन टोटल को ऐड करेंगे। आप देखिए यहाँ टोटल वैल्यू आ गई ना, टोटल। अब यहाँ पे 400 अपॉन 7640 इंटू हंड्रेड करेंगे ना तो ये निकल जाएगा। फिर 240 अपॉन इतना इंटू हंड्रेड करेंगे, फिर 3500 अपॉन 7640 इंटू हंड्रेड करेंगे, तो इस तरह करके आप पूरा निकाल लेंगे। इसी तरह हमारा फैक्ट्री बी का निकल जाएगा और इसको हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से इस पे शो कर देंगे परसेंटेज पे, ध्यान दीजिएगा जितना पर जितना परसेंटेज होगा शो कर देंगे और फिर यहाँ पे इसको हम लोग इंडेक्स बना देंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया। अब हमने पढ़ना है भाई ए वन डायमेंशनल, अब पढ़ना टू डायमेंशनल। टू डायमेंशनल में हमने पढ़ना है रेक्टेंगुलर, स्क्वायर और पाई डायग्राम। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, रेक्टेंगल का, तो रेक्टेंगल में हमारा यहाँ पे rectangle are use to represent the relative magnitude और two or more values. The area of rectangle are kept in the proportions of their values. ठीक है, आप इसको क्या करेंगे, इस तरीके से फाइंड करेंगे। ध्यान दीजिए कैसे, यहाँ पे दिया है फैमिली ए और फैमिली बी, ठीक है, तो फैमिली ए और फैमिली बी, ठीक है, तो आपने क्या करना है कि भाई उसी तरह टोटल करना है आपको, इसमें परसेंटेज में आप क्या करेंगे उसको कन्वर्ट कर देंगे पहले, तो परसेंटेज में क्या करेंगे उसको कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक है, तो परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा टोटल, आपने यहाँ कर देना है। फिर उसके बाद two thousand upon five thousand into hundred करके इस तरह क्या करेंगे आप परसेंटेज फाइंड कर देंगे। इसके बाद आप देखिए रेक्टेंगुलर है ना, <clears throat> ये सब डिवाइडेड परसेंटेज भी बोल सकते हैं इसको, या रेक्टेंगुलर बोलते हैं ना, दोनों बोलते हैं। रेक्टेंगुलर शेप में आता है ना, देखिए रेक्टेंगुलर शेप में आ गया ना इस तरह से, इसलिए इसको सब डिवाइडेड या रेक्टेंगुलर के नाम से भी जानते हैं, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। इसके बाद हमने स्क्वायर पढ़ना है भाई, स्क्वायर सेम चीज़ें यहाँ पे अलग अलग कंट्रीज़ के हमारे राइस का प्रोडक्शन गिवन है, तो आप यहाँ पे अलग अलग कंट्री के राइस का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप इसको स्क्वायर किलो, स्क्वायर रूट में क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, फोर टू, ठीक है, तो इसको आप इसमें कन्वर्ट करके आप इसको यहाँ पे डायग्राम बनाते हैं। इस तरह के डायग्राम्स मोस्टली आता नहीं है, बट हाँ पाई डायग्राम जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको आता ही आता है, आपको आना ही आना चाहिए। अब इसको किस तरीके से हम लोग पाई डायग्राम बनाते हैं तो ध्यान दीजिएगा, ये सर्कुलर फॉर्म में होता है, यानी कि सर्कुलर फॉर्म में होता है, three sixty five, sorry three sixty degree के शेप में होता है, ठीक है। वो डेज याद आता है ना बार बार, क्योंकि हम लोग commerce में three sixty five days in one year, ठीक है। बट यहाँ पे डिग्री की बात करें तो थ्री सिक्सटी डिग्री में ही हम लोग क्या करते हैं, इस पूरे डेटा को शो करते हैं। तो यहाँ पे हमारे कंट्री दिया है और शुगर का प्रोडक्शन दिया है, तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे आइए देखते हैं हम लोग। सबसे पहले काम करेंगे कि हमने क्या करना है कि हमारा प्रोडक्शन दिया है, अब इसको क्या करेंगे कि हम लोग डिग्री में सेट करेंगे। डिग्री कैसे सेट करेंगे सर, हमारे पास टोटल कितने डिग्री होते हैं, थ्री सिक्सटी ना, तो हमने क्या करना है कि three sixty, sixty two upon total जितना रहेगा इतना इंटू थ्री सिक्सटी, ठीक है, समझ रहे हो। इसको टोटल कर देना है आपको, टोटल यहाँ पे कर देना है, टोटल कर देना है। उसके बाद क्या करना है कि sixty two upon one sixty six into three sixty degree, तो ठीक है। तो इसको क्या करेंगे कि आज वैसे ऐसे करते जाएंगे इसको, तो ये क्या होगा आपको इस तरह से कन्वर्ट होता जाएगा, ठीक है। इसको डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए 360 से आप, और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जितने भी नंबर हैं उसको क्या करोगे, 360 से आप डिवाइड करोगे, इंटू जो भी रहेगा उसको आप मल्टीप्लाई करते चलोगे तो यहाँ पे ये डिग्रियाँ आएंगी, ठीक है। ठीक है, वन जैसे जैसे रहेगा टोटल को, नहीं नहीं यहाँ पे टोटल को डिवाइड करते चलो, ठीक है। ध्यान दो कि यहाँ पे जैसे कि हमने क्या किया कि 360 62 अपॉन 360 इंटू 166 इंटू 360, तो इसको क्या करोगे, डिवाइड करते चलोगे तो मल्टीप्लाई इस तरह करके सबको, तो ये निकल जाएगा। और इसको फिर बनाना कैसे रहता है, इसको बनाना रहेगा आपको हेल्प लेना होगा कंपास का, ठीक है। तो आप क्या करोगे कि एक गोला बनाओगे, वहाँ से फिर 180 डिग्री ऐसा बना दिया, ठीक है। अब यहाँ से एंगल लोगे, एंगल 135 है, यहाँ से एंगल 134, फिर इस तरह करके यहाँ से फिर, यहाँ से फिर लोगे अलग, फिर यहाँ से फिर लो अलग, फिर अब इसको करके फिर इसको क्या करते हैं हम लोग, कलर करते हैं। नेक्स्ट हमारा है थ्री डायमेंशनल बात करें तो यहाँ पे लेंथ, वाइड और हाइट की बात करते हैं तो तीनों बनता है यहाँ पे देखिए। तो इस तरह करके हम लोग क्या करते हैं, इसको बनाते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें आता नहीं है, ठीक है। अभी हमारा ग्राफ्स की बात करें तो चलिए हम लोग ग्राफ्स को भी पढ़ लेते हैं। ये हमारा डायग्राम क्या था, डायग्राम था, ये ग्राफ। तो आ, कोई visual of presentation and statistical data को ग्राफ में हम लोग करते हैं जो कि और ज़्यादा मोर अट्रैक्टिव हो जाए ना। तो इसमें हमारे ग्राफ क्या क्या पढ़ेंगे भाई, हिस्टोग्राम पढ़ना है और फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन पढ़ना है, फ्रीक्वेंसी कर्व पढ़ना है, ओजाइव कर्व पढ़ना है और लॉरेंस कर्व पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें हमारे सबसे पहले हिस्टोग्राम पढ़ना है। Histogram is a bar chart graph showing the frequency accuracy each value variable से एनालिसिस, ठीक है, एक्स एंड वाई एक्सिस पे। तो ध्यान दीजिएगा हमने हिस्टोग्राम और बार में क्या अंतर है, तो हिस्टोग्राम के बीच में डिफरेंस होता था और हमने क्या करना था, यहाँ पे डिस्टेंस छोड़ के बना देते, बट यहाँ पे क्या करेंगे, जीरो से बनाएंगे, ठीक है। ध्यान दीजिए zero to fifty, fifty to hundred और हंड्रेड टू, क्योंकि इसमें कोई भी अंतर यानी कोई भी क्या होता है कि आपको गैप नहीं रहता है। जब भी आप हिस्टोग्राम बनाएंगे तो हिस्टोग्राम में कोई गैप नहीं होता है। तो यहाँ पे जीरो टू फिफ्टी कितना है अभी, एट, तो आप एट तक कर देंगे, ठीक है। फिर इसके आगे बना देंगे इस तरह, फिर इस तरह, ठीक है। तो आप इस तरह करके इसको बनाएंगे। फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन की बात करें तो इसमें हमारे Mid point of the top horizontal side rectangle in a histogram and join them by the straight line के थ्रू क्या करते हैं, इसको ज्वाइन करते हैं। तो देखिए इस तरह बनाते हैं हम लोग इसको। हमने क्या करना है, पहले थर्टी टू फाइव बनाया तो भाई यहाँ पे जीरो छोड़ देना, ध्यान देना ना, क्योंकि यहाँ पे जीरो से लेना नहीं है, थर्टी से लिया, थर्टी टू थर्टी फाइव इस तरह करके आप बना दीजिए। बनाने के बाद आप क्या करेंगे, इसके मिड वैल्यू को आप जोड़ते हुए चलेंगे एक स्ट्रेट लाइन से, यहाँ से मिड वैल्यू यहाँ, फिर यहाँ, यहाँ, इस तरह करके आप मिड वैल्यू को क्या करेंगे, जोड़ेंगे। इसको बोलते हैं हम लोग फ्रीक्वेंसी कर्व की बात करें तो यहाँ पे देखिए फ्रीक्वेंसी आपके यहाँ पे दिया हुआ है कर्व, यहाँ पे क्लास इंटरवल सी आई दिया है और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी गिवन है नंबर ऑफ फैमिलीज। आप इसको भी इसी तरह करके क्या करेंगे, बना देंगे। ओजाइव कर्व की बात करें तो ओजाइव कर्व में हमारा क्या होता है, set of observation, we know how to construct a frequency distribution. In some cases we may require the number of observation less than and given values. अब इसमें देखिए जब भी हम लोग बनाए ओजाइव कर्व में तो आपको दो चीज मिलेंगे, less than ogive curve method और दूसरा मिलेगा हमारा more than ogive curve method. ध्यान दीजिएगा, less than and more than ogive curve method आपको मिलेगा। लेस देन में क्या होता है भाई, लेस देन देखिए जिसमें आप यहाँ इस तरह से आपको दिया रहेगा एक इंटरवल जिसमें सी आई दिया है। तो आइए हम लोग क्लास क्या बनते हैं, लेस देन बनाते हैं। तो लेस देन क्या करेंगे भाई, देखो हमारे पास दिया लेस देन क्या होगा थर्टी ना, इस तरह करके ना, तो less than class limit less than zero है, मोर देन बना है क्या, लेस देन हो जाए कर्व, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जब लेस देन पूछेगा तो लेस देन यहाँ पे लिखेंगे, लेस देन, लेस देन आपने लिखना है थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, इस तरह करके आप हंड्रेड तक लिखेंगे, ठीक है। आप उसके बाद जब बात करेंगे हम लोग इसके क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का, तो लेस देन की बात क्या करेंगे, देखिए ध्यान दीजिएगा, लेस देन जब थर्टी की बात करें तो फोर लेंगे, जब लेस देन में क्या करते हैं ऊपर से हम लोग फोर फिर फोर प्लस सिक्स क्या करते रहते हैं हम लोग ऐड करते हुए चलते हैं, ध्यान दीजिएगा four, four plus six, six plus thirteen, thirteen plus twenty five, तो ऐड करते हुए चलेंगे। और जब भी हम लोग यहाँ पे लेंगे मोर देन, अलग से बनाइएगा मोर देन का, मोर देन में twenty, more than thirty, more than forty, इस तरह के बनाएंगे आप, तो क्या करेंगे मोर देन में आप क्या करेंगे, ट्वेंटी है तो ट्वेंटी में क्या करेंगे पूरे को जोड़ेंगे आप, फिर थर्टी में ऊपर वाले को छोड़ देंगे, यहाँ से पूरे को जोड़ेंगे, फोर्टी में फिर यहाँ से पूरे को जोड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह करके आप लेस देन मोर देन, और इसको फिर क्या करेंगे बनाएंगे, ये हमारा यहाँ से नीचे से जाएगा भाई, ठीक है, लेस देन ये हो गया, ये हमारा मोर देन से नीचे आता है, और जो बीच में करता है इसको मीडियन भी बोलते हैं, जहाँ करते हैं ना इसको मीडियन यहाँ से भी फाइंड करते हैं, मीडियन भी फाइंड करते हैं। अब बात करते हैं हम लोग लॉरेंस कर्व का। Lorenz curve is a graphical method of study dispersion. It is was introduced by the Max O Lorenz के द्वारा क्या किया जाता है इसको किया गया था। तो लॉरेंस कर्व हम लोग तो इस तरीके से हमारा दो नंबर ऑफ दिया रहेगा। तो लॉरेंस कर्व थोड़ा सा फाइंड करने का इस तरह से फाइंड करते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इसमें से एराइज नहीं होते। तो ये हमारे कुछ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस थे जिसके थ्रू हम लोग क्या करते थे, इसको फाइंड करते हैं। I think आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया होगा तो भाई लाइक सब्सक्राइब मार दो, कौन से पैसे लगते हैं, और लगते भी हैं तो जाने दो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।